इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे exercise 10H of class 12 R.S.Aggarwal question number 1 से। क्वेश्चन है differentiate x to the power 6 with respect to 1 by root x. थोड़ा सा बेसिक ही भी देखेंगे इसमें, क्योंकि ये एक्सरसाइज आपका बेस्ट है Differentiation ऑफ वन फंक्शन। जैसे यहाँ x to the power 6 को दूसरे फंक्शन 1 बाई रूट एक्स के रेस्पेक्ट में आपको डिफ्रेंशिएट करना है। इससे पहले हम लोग देखते थे क्या, यदि x to the power 6 है, इसको किसके रेस्पेक्ट में करना है, x का फंक्शन है तो आपका x के रेस्पेक्ट में करना है। लेकिन यहाँ अलग है, 1 बाई रूट एक्स मीन्स आपका अनदर फंक्शन के रिस्पेक्ट में करना है। तो चलिए इसको कैसे करेंगे ये देखेंगे। आते हैं नीचे और बेसिक्स पहले पढ़ते हैं। ये आपका एक्सरसाइज है आपका differentiation of one function with respect to another function, ठीक है। यहाँ फर्स्ट फंक्शन को ले लेंगे आपका u ले लेंगे, ठीक है। दूसरा फंक्शन को आपको ले लेते हैं v, ठीक है। आपको कहेगा कि आपको वन फंक्शन किसके रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, दूसरे फंक्शन के, मीन्स आपको क्या फाइंड करना है, du by dv, ठीक है, du by dv find करना है। चलिए अब कैसे समझते हैं, यदि मान लीजिए u इक्वल टू आपका है x to the power 6 है, ठीक है, सिंपल सा लेंगे, और v हम ले लेते हैं आपका एक्स स्क्वायर है, ठीक है। तो आपको बोला du by dv find करने के लिए, तो कैसे करेंगे, बेसिक समझेंगे। इसको कैसे फाइंड करेंगे, देखिए u किसका फंक्शन है, आपका x का फंक्शन है, v किसका फंक्शन, x का। तो हम करेंगे इसका काम क्या, आपको फाइंड करने के लिए कहा du by dv, हम क्या करेंगे, पहले u को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। और उसके बाद v को क्या करेंगे, v भी आपका x का फंक्शन, उसको भी आपका x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, और उसके बाद दोनों को क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, ठीक है। अलग अलग दोनों को डिफ्रेंशिएट करेंगे, जैसे u को कर लिए, v को कर लिए, ठीक है। आपका क्या करेंगे, उसके बाद दोनों को डिवाइड कर देंगे, तो आपका du by dv निकल जाएगा, means differentiation of one function with respect to another function. इस केस में देखेंगे du by dx कितना आएगा, X to the power six का six x to the power five आ जाएगा। उसी तरह आपका यहाँ से d v by d x कितना आएगा, टू एक्स आ जाएगा, ठीक है। सिंपल सा हम लिए एग्जाम्पल। तो d u by d x क्या है, six x to the power five, d v by d x क्या है, टू एक्स, टू थ्री जा सिक्स, ये आपका एक्स से एक्स कैंसिल करेंगे, means three x to the power four हो जाएगा। मीन्स आपका differentiation of one function with respect to another function, ये आपका three x to the power four हो गया। बेसिक्स का कंसेप्ट है इसमें। फर्स्ट फंक्शन को आपका एक्स के रिस्पेक्ट में, यदि आपका टी का फंक्शन रहता तो टी के रिस्पेक्ट में करते, वी आपका यदि टी का फंक्शन रहता तो d v by d t find करते, ठीक है। एक्स का है तो एक्स के रिस्पेक्ट में, और उसके बाद दोनों को डिवाइड कर देंगे, आपका differentiation of one function with respect to another function find हो जाएगा। अब क्वेश्चन पे आते हैं। बेसिक जानने के बाद फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। क्या है, differentiate x to the power six with respect to one by root x. मान लेते हैं आपका u आपका यहाँ पर first function x to the power six है, v आपका है वन बाई, ये आपका v one by root x है। आपको क्या कहा कि आप डी you by मतलब u को v के रिस्पेक्ट में, means d u by d v, ठीक है, विथ रिस्पेक्ट वाला हमेशा नीचे रहेगा, ठीक है। जैसे डी यू आप करते थे y को x के रिस्पेक्ट में, तो क्या लिखते थे, डी वाई बाई, जिसके रिस्पेक्ट में करेंगे उसको नीचे रखेंगे। ये चीज़ आपका बेसिक्स है, ये आपको पता होगा, ठीक है। चलिए, तो d u by d v आ गया, क्या लिखेंगे, कैसे इसका फॉर्मूला क्या होगा, u को, u किसका फंक्शन, x का, तो d u by d x पहले फाइंड करना पड़ेगा, उसके बाद v किसका फंक्शन, x का, तो d v by d x, दोनों को आपका x के रिस्पेक्ट में और उसका डिवाइड कर देंगे तो आपका d u by d v find हो जाएगा। तो क्या फर्स्ट काम करना पड़ेगा, u को हम लोगों को x, x के रिस्पेक्ट में, आपका u क्या है, x to the power six है, इसको हम लोग क्या करेंगे, x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो d u by d x क्या आ जाएगा, n इंटू एक्स का power n minus one means six x to the power five हो जाएगा, ठीक। ये तो आपका फाइंड हो गया। दूसरा चलते हैं यहाँ, v आपका दिया हुआ है वन बाई रूट एक्स, ठीक है। अब इसको पावर के फॉर्म में पहले लिख लेते हैं, one divided by root x को क्या लिख सकते हैं, पावर एक्स का पावर वन बाई टू। ये यदि ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, एक्स का पावर माइनस वन नीचे है आपका तो प्लस वन बाई टू, ऊपर जाएगा तो आपका एक्स का power minus one by two. तो v आपका यहाँ से आ गया एक्स का power minus one by two आ गया, ठीक है। ये आपका पावर के फॉर्म में हो गया। अब एक्स के रिस्पेक्ट में फटाफट इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, तो क्या हो जाएगा, एन, एन क्या क्या minus one by two into x का power n minus one means आपका minus one by two minus का वन मीन्स आपका minus one by two into x का power minus three by two हो जाएगा। बात समझ में आया?
चलते हैं, अब d u by d x भी फाइंड हो गया, d v by d x भी आपका फाइंड हो गया। दोनों को हम लोग डिवाइड कर देंगे तो आपका d u by d v निकल जाएगा। चलिए तो यहाँ पुट करते हैं तो आपका हो जाएगा, ये आपका d u by d x क्या है, six x to the power five, नीचे आपका minus one by two into आपका एक्स का power minus three by two आ गया। अब इसको कुछ नहीं करना है, बस आपको सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। सिंप्लीफाई करते हैं। चलिए आपका d u by D भी आपका निकलने वाला है। ये टू को ऊपर चला जाएगा तो आपका माइनस में हो जाएगा, minus six into two into आपका एक्स का पावर फाइव है। ये आपका देखिए नीचे आपका क्या है, माइनस में, ऊपर जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा, क्योंकि आपका दोनों का बेस क्या है, एक्स है, प्लस आपका थ्री बाई टू हो जाएगा, ठीक है। ये तो पता होगा, जब भी आपका, अब मान लीजिए एक्स का पावर एम है डिवाइडेड बाई एक्स का पावर एन है, क्या लिखेंगे, एक्स का पावर एम माइनस एन लिखेंगे, तो five minus of minus three by two, five plus three by two हो जाएगा, बेसिक्स है। चलिए इसको यहाँ से बेसिक है ये, अब इसको कीजिए, नीचे तो आपका वन बचा, तो आपका माइनस ट्वेल्व एक्स का पावर पाँच दूना दस प्लस तीन तेरह बटा में दो आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो आपको समझ में आ गया, पहले फंक्शन को एक्स के रेस्पेक्ट में, दूसरे फंक्शन को एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, दोनों को डिवाइड कर देना है, ठीक है। बस ये था बेसिक कंसेप्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डिफ्रेंशिएट, यहाँ देखिए लॉग एक्स किसके रेस्पेक्ट में, कॉट एक्स के, तो यू आपका लॉग एक्स हो गया, वी क्या हो गया, कॉट एक्स हो गया, सिंपल सा है। चलिए तो आपका d u by d v find करने के लिए कह रहा है, आपको फाइंड करने के लिए कह रहा है d u by d v, means आपका वन फंक्शन को दूसरे फंक्शन के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करने को कह रहा है। मीन्स आपका क्या लिखवाए थे, डी you by you किसका फंक्शन, एक्स का, उसको उसी फंक्शन के रेस्पेक्ट में करेंगे, डिफ्रेंशिएट कर दिए। वी को भी आपका एक्स के रेस्पेक्ट में करेंगे, दोनों को डिवाइड कर देंगे। चलिए तो आपको ज़रूरत किस चीज़ का पड़ेगा, d u by d x, तो यहाँ से फाइंड कर लेंगे फटाक से। D u by d x क्या हो जाएगा, लॉग एक्स का Differentiation वन बाई एक्स हो जाएगा, और यहाँ पर आपका वन बाई एक्स आ गया। अब ज़रूरत क्या पड़ा, d v by d x, तो यहाँ आ जाएंगे d v by d x क्या हो जाएगा, कॉट एक्स का Differentiation माइनस का कॉसेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा, तो माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, ये आपका वन डिवाइडेड बाई x into आपका ये minus cosec square x, cosec square x, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको कॉसेक स्क्वायर है इसको कर देंगे आपका तो ऊपर चला जाएगा तो साइन हो जाएगा, तो minus one into sine mean sine square x divided by आपका एक्स हो जाएगा, ठीक है। वन बाई कॉसेक साइन होता है, ठीक है। चलिए स्क्वायर तो साइन स्क्वायर हो गया। अब आते हैं इस पे, differentiate e to the power sine x with respect to किसके, कॉस एक्स के। चलिए तो फर्स्ट फंक्शन को यू मान लेते हैं, e to the power sine x, आपका दूसरा फंक्शन कॉस एक्स है, सिंपल सा, ठीक है। आपको फाइंड क्या करना है, d u by d v. आपको फाइंड क्या करना है, d u by d v, d u by d v means आपका e to the power sine x u हो गया, वी आपका कॉस एक्स। कैसे फाइंड करेंगे, यू आपका जिसका फंक्शन है उसके रिस्पेक्ट में Differentiation, we जिसका फंक्शन उसके रिस्पेक्ट में Differentiation, ठीक है। उसके बाद दोनों को डिवाइड कर देंगे, तो यू को आपका डिफ्रेंशिएट करते हैं फटाफट, तो क्या हो जाएगा, देखिए एक आपका function e to the power sine x है, तो फर्स्ट फंक्शन आपका एक्सपोनेंशियल, दूसरा फंक्शन आपका साइन एक्स, तो दो चेन चलाएंगे तो d u by d x जो आ जाएगा, first function e to the power x, तो e to the power x का difference e to the power x ही रहेगा, और साइन एक्स का Differentiation कॉस एक्स हो जाएगा, ठीक है। इसका काम खत्म हो गया। अब वी पे आते हैं, इसको भी आपको एक्स के रिस्पेक्ट में करना है, तो d v by d x cos x का differentiation minus sine x, formula आपको याद होना चाहिए, बस इसी वैल्यू को यहाँ पुट कर देना। D u by d x क्या है, e to the power sine x into cos x divided by d v by d x आपका माइनस का साइन एक्स है। तो यहाँ से d u by d v क्या हो जाएगा, e to the power sine x, ये आपका माइनस है, कॉस बाई साइन क्या होता है, कॉट हो जाता है, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, देखिए यहाँ पर इस तरह का आप क्वेश्चन देख चुके हैं, differentiate tan inverse root under one minus x square divided one plus x square with respect to किसके करना है, कॉस इनवर्स एक्स स्क्वायर के करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ इस तरह का क्वेश्चन आपने एक्सरसाइज टेन डी में किया होगा R.S.Aggarwal के ही, जहाँ पे आपको एक्स के जगह कुछ आपको पुट करना होता था, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा आप ध्यान देंगे, अब आपको इसके जगह क्या पुट करेंगे तभी आपका सिंप्लीफाई होगा। डायरेक्ट आप चेन रूल लगाएंगे तो आपको कैलकुलेशन करते करते हालत ख़राब हो जाएगा, ठीक है। अब समझिएगा, यहाँ पे आपका पहले फंक्शन लिख लीजिए, यू है आपका tan inverse of root under of one minus x square divided by आपका वन प्लस एक्स स्क्वायर, एक आपका है, इसको नीचे लिखेंगे, ठीक है। चलिए यह लिखता हूँ, V है आपका कॉस इनवर्स एक्स स्क्वायर। अब यहाँ बात समझेंगे, ये आपका आपको तो u by d u by d v find करना है, आपको फाइंड क्या करना है, d u by d v, ठीक है। इसके लिए आपको u को x के रिस्पेक्ट में, v को आपको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, उसका दोनों को डिवाइड कर देंगे। चलिए, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान, x के अब क्या पुट करेंगे, ये दोनों आपका आसानी से आपका डिफ्रेंशिएट हो जाए। देखिए ये कॉस इनवर्स बाहर है, यदि इसके अंदर यदि कॉस हो जाए तो आपको फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा, cos inverse of cos theta क्या होता है, थीटा हो जाता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ये आपका कंसेप्ट से आप इसके अंदर वाले टर्म को एक्स स्क्वायर को हम लोग क्या पुट कर लेंगे, put x square equal to cos theta, ठीक है। तो v क्या हो जाएगा, कॉस इनवर्स ऑफ, थोड़ा सा इसको नीचे लिखेंगे क्योंकि वहाँ पे आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा, x square equal to cos theta, तो हम क्या करेंगे, v equal to क्या हो जाएगा, cos inverse of x square का जगह कॉस थीटा डाल दिए, बात समझ में आ गया। तो आपका v equal to cos inverse of cos theta क्या होता है, थीटा होता है, ठीक है। अब देखिए, अब थीटा यहाँ से आ जाएगा, क्या आ जाएगा, थीटा इक्वल टू, ये कॉस को इधर लेंगे means cos inverse x square हो जाएगा, यहाँ पुट करेंगे तो v आ गया आपका cos inverse of x square, ठीक है। अब d v by d x simplify हो गया, अब d v by d x find कर लेते हैं, तो क्या आ जाएगा, कॉस फर्स्ट फंक्शन आपका कॉस इनवर्स है, दूसरा आपका क्या है, एक्स स्क्वायर है, तो आपका कॉस इनवर्स का करेंगे डिफरेंस तो minus one divided by root under of one minus x square, x है तो एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर करेंगे मीन्स आपका x to the power four हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, अब एक्स स्क्वायर का भी Differentiation क्या हो जाएगा, टू एक्स, तो आपका यहाँ से d v by d x जो आगे एक टर्म आपका फाइंड हो गया, minus two x divided by root under of one minus x to the power four, ठीक है। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर भी आपका x square equal to cos theta put कर देंगे तो u equal to क्या हो जाएगा, tan inverse of root under of one minus cos theta divided by one plus cos theta, ठीक है। U equal to tan inverse of, अब वन माइनस कॉस क्या होता है, कितना बार डिस्कशन किए हैं इसके बारे में। वन माइनस कॉस आपका यहाँ पर लिखेंगे आपके लिए फिर से, one minus cos, one minus cos और वन प्लस कॉस, इस फॉर्मूला को आप ध्यान रखिए। वन माइनस कॉस होगा तो टू साइन स्क्वायर लिखेंगे आंख बंद करके, वन प्लस कॉस होगा तो टू कॉस स्क्वायर लिखेंगे आंख बंद करके। यदि यहाँ थीटा है तो यहाँ पर आपका इसका आधा हो जाएगा, यहाँ थीटा है तो इसका आधा हो जाएगा, यहाँ टू थीटा रहता तो यहाँ पर सिर्फ आपका उसका आधा थीटा होता, ठीक है। ये बात समझ में आ गया। तो यहाँ पुट करेंगे वन माइनस कॉस थीटा क्या हो जाएगा, two sine square theta by two divided by two cos square theta by two. आप क्या करेंगे, इस टू से टू कैंसिल, आपका जो टर्म आ गया u equal to tan inverse of root under of sine by cos क्या होता है, टेन स्क्वायर है तो स्क्वायर लिखना नहीं भूलना पड़ेगा। अब आगे बढ़ते हैं, ये तो डबल डबल स्क्वायर हो गया, टेन स्क्वायर तो है ही, ठीक है। अब आपका क्या हो जाएगा, रूट से आपका स्क्वायर क्या होगा, बाहर आएगा, तो आपका सिर्फ टेन थीटा बच जाएगा यहाँ। अब tan inverse of tan theta क्या होता है, थीटा होता है। यहाँ थीटा का थीटा बाई टू है तो u equal to direct क्या आ जाएगा, थीटा बाई टू आ जाएगा, ठीक है। अब थीटा का वैल्यू क्या है यहाँ से, यहाँ देख लीजिए, theta equal to cos inverse of x square, u equal to theta का value cos inverse of x square बटा में क्या है, टू है, ठीक है, सही है। अब d u by d x find कर लेते, सिंप्लीफाई हो गया तो d u by d x कैसे फाइंड होगा ये देखिए, वन बाई टू तो बाहर रख लेंगे। ये देखिए कॉस इनवर्स फर्स्ट फंक्शन, दूसरा आपका एक्स स्क्वायर है, तो कॉस इनवर्स एक्स का करेंगे तो minus one divided by root under of one minus x square. अब एक्स स्क्वायर उसका स्क्वायर करेंगे मीन्स आपका x to the power four और एक्स स्क्वायर का Differentiation टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इससे इसको उड़ा देंगे, मीन्स आपका आ गया minus x divided by root under of one minus x to the power four. दोनों आपका फंक्शन था उसको डिफ्रेंशिएट कर चुके हैं हम लोग। अब आपको d u by d v find करना है, मीन्स आपका d u by d v क्या हो जाएगा, यू को आपका x d u by d x divided by d v by d x, ठीक। अब d u by d x क्या आया, वो यहीं लिखा हुआ minus x divided by root under of one minus x to the power four, और आपका d v by d x सबसे ऊपर माइनस टू एक्स, यहाँ पे minus two x divided by root under of one minus x to the power four है, ठीक है। अब क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है। तो आपका ये नीचे वाला नीचे वाला तो कैंसिल हो जाएगा, बचा क्या माइनस एक्स, नीचे क्या बचा आपका माइनस टू एक्स, इससे इसको उड़ाएंगे एक्स एक्स उड़ाएंगे, मीन्स आपका वन बाई टू आ गया। कुछ नहीं करना है, दोनों यू था वी था, यू को आपका एक्स के रिस्पेक्ट में कर लिए Differentiation और वी को भी आपका एक्स के रिस्पेक्ट में, दोनों को क्या कर दिए डिफरेंशिएट, डिवाइड कर दिए लास्ट में, तो आपका differentiation of u with respect to आपका वी आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरह चलते हैं।
सेम आपका उसी तरह का क्वेश्चन है, differentiate tan inverse of two x divided by one minus x square, किसके रेस्पेक्ट में, sine inverse two x divided by one plus x square, ठीक है। अब यहाँ आते हैं, मान लीजिए ऐसा क्वेश्चन में क्या है, आपको दो फंक्शन है, मीन्स दो क्वेश्चन हो गया एक साथ, ठीक है, क्योंकि आपको इसको भी एक्स के रेस्पेक्ट में करना है फर्स्ट फंक्शन को Differentiation, दोनों को भी आप वी वाले को भी करना है, मीन्स एक क्वेश्चन में दो दो क्वेश्चन हो गए, ठीक है। उसके बाद दोनों को डिवाइड भी करना है, मीन्स ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, ठीक है। इसीलिए इस तरह का क्वेश्चन या तो पैरामेट्रिक वाला आता है या आपका ये one function with respect to another function आता है। सेम आपका पैरामेट्रिक वाला भी इसके नेक्स्ट एक्सरसाइज वो भी आपका सेम इसी तरह बनता है, ठीक है। तो ये सीख ले पहले आप। यू यहाँ पर दिया है tan inverse of two x divided by one minus x square. यदि आपने एक्सरसाइज टेन डी सही से बनाया है तो ये आप पता चल जाएगा एक्स का क्या पुट करना है, ठीक है। नहीं पढ़ा है तो आपको दिक्कत होगा, ठीक है। ये आपका v है sine inverse of two x divided by one plus x square, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे x का क्या पुट करेंगे, यहाँ tan इनवर्स है, इसके अंदर भी यदि tan होगा तभी तो tan inverse of tan theta क्या होगा, थीटा हो जाएगा। यदि साइन इनवर्स है, इसके अंदर यदि आपका साइन वाला टर्म आ जाए तो क्या हो जाएगा, sine inverse of sine theta theta हो जाएगा, सिंप्लीफाई हो जाएगा आसानी से। चलिए इसके लिए आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। जैसे tan टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, two tan x divided by one minus tan square x. देखिए सेम इसी पर two x divided one minus x square पर सेट कर रहा है। चलिए यहाँ पर आपको साइन टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है ये देख लीजिए, दो तीन फॉर्मूला होता है, ठीक है। एक तो होता है two sine x cos x, दो होता है इसमें, ठीक है। एक होगा आपका two tan x divided by one plus का टेन स्क्वायर एक्स। तो यहाँ से इसी फॉर्म में ये देखिए बस एक्स के जगह टेन है, यहाँ पर एक्स स्क्वायर की जगह टेन स्क्वायर है, ठीक है। तो अब दोनों से कंक्लूजन निकाल लिए, यहाँ पर भी एक्स के जगह यदि हम लोग put x equal to tan theta तो ये आसान सिंप्लीफाई हो जाएगा, मीन्स आपका u equal to tan inverse of two tan theta divided by one minus tan square theta आ जाएगा, ठीक है। चलिए एक को पहले करते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो ये आपका टर्म जो आया u equal to tan inverse of, इसको क्या कहेंगे, tan two x, two tan x divide one minus tan square x. तो सेम आपका ये क्या हो जाएगा, tan टू थीटा हो जाएगा। अब tan inverse of टेन थीटा क्या होता है, थीटा होता है। तो यहाँ tan inverse of tan theta का या टू थीटा है, मीन्स आपका u equal to जो हो जाएगा टू थीटा हो जाएगा, ठीक है। अब सिंप्लीफाई हो गया। अब थीटा का वैल्यू x के फॉर्म में क्या डालेंगे, हम लोग पुट किया कि x equal to tan theta, तो थीटा यहाँ से आ जाएगा क्या, ये टेन को इधर भेजेंगे means tan inverse of x आ जाएगा। चलिए तो आपका u equal to two tan inverse x आ गया, ठीक है। कितना सिंप्लीफाई हो गया, आपका फंक्शन इतना बड़ा था, अब क्या आ गया टू टेन इनवर्स एक्स आ गया। तो d u by d x find करेंगे, टू कांस्टेंट है बाहर रखेंगे, टेन इनवर्स एक्स का differentiation one divided by one plus x square आ गया। यू का आपका हो गया, अब v का आप खुद से करते हैं, अब खुद से कीजिए वीडियो पॉज करके, उसके बाद ये समझ में आ जाएगा। आप खुद से करेंगे तभी आपको चीज़ें क्लियर होगी। अब देखिए यहाँ पर भी इस फॉर्म में सेट करा, means x equal to tan theta put करेंगे। चलिए तो आपका v क्या हो जाएगा, v equal to sine inverse of ये क्या है two tan theta divided by one plus tan square theta. देखिए ये वाला टर्म ये साइन टू एक्स का है, two tan theta divided one plus tan square theta क्या हो जाएगा साइन टू थीटा, तो means v equal to sine inverse of sine two theta आ जाएगा। मीन्स आपका sine inverse of sine theta क्या होता है, थीटा होता है। तो यहाँ से आपका sine inverse of sine theta के जगह पर क्या है टू थीटा, मीन्स आपका टू थीटा हो जाएगा। तो v equal to two theta का वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगा x equal to tan theta है, तो थीटा आपका ये इधर जाएगा तो मीन्स टेन इनवर्स एक्स आ जाएगा, तो टू टेन इनवर्स एक्स आ गया, ठीक है। तो d v by d x find कर लेंगे तो क्या आ जाएगा टू, अब टेन इनवर्स का differentiation one by x square, one divided by one plus x square. अब लास्ट में क्या फाइंड करना है d u by d v. कैसे फाइंड होता है, लिखेगा फॉर्मूला है, यू का आप एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिए, v का आपका x के रेस्पेक्ट में। यदि u आपका t का फंक्शन होता तो t के फंक्शन के साथ में आपका डिफ्रेंशिएट करते हैं, ठीक है। D u by d x क्या आ गया two divided by one plus x square, d v by d x same आया two divided by one plus x square, दोनों को काट देंगे सेम है तो आपका क्या आ जाएगा वन आ जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब आते हैं यहाँ next question, question number six है, differentiate tan inverse of x divided by root under of one minus x square. यहाँ है आपका cos inverse of two x square minus one है, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये फंक्शन u हो गया, ये फंक्शन v हो गया, ठीक है। तो यहाँ u को रख देते हैं, आपको d u by d भी फाइंड करना है, उसके लिए आपको दोनों को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। फर्स्ट काम आपका यही है। चलिए, तो d u by d x find करना है तो यू लिख देते हैं पहले tan inverse of x divided by root under of one minus x square. ठीक है, बहुत अच्छी बात। अब थोड़ा समझें क्या पुट करना है वो हम आपको कैसे समझते हैं, ये देखिएगा आप। यहाँ देखिए tan इनवर्स है, थोड़ा सोच बढ़ाइए। tan इनवर्स है, इसके अंदर किस टर्म होना चाहिए, tan ही होगा। tan होगा तभी तो आपका आसानी से सिंप्लीफाई हो जाएगा। Tan inverse of tan theta क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। ठीक है, इसके लिए क्या पुट करना पड़ेगा, ये tan कैसे आएगा, दो फंक्शन डिवाइड में है। यदि मान लीजिए ये साइन हो जाए, ये आपका कॉस हो जाए, तो साइन बाई कॉस क्या हो जाएगा, tan हो जाएगा। मीन्स यहाँ से आपका निकला कि यदि हम लोग एक्स के जगह साइन थीटा पुट कर देते हैं तो अंदर वाला फंक्शन, अंदर वाला फंक्शन ये वाला tan बन जाएगा, क्योंकि साइन बाई कॉस क्या हो जाएगा, tan हो जाएगा। ठीक है, तो हम लोग क्या पुट करते हैं, put x equal to sine theta. कैसे पता चला कि साइन थीटा, क्योंकि tan इनवर्स था, इधर भी आपको tan चाहिए तभी तो tan inverse of tan theta theta हो जाएगा। तो ये हम लोग क्या पुट किए, साइन, ये आपका ऑटोमेटिक कॉस बन जाएगा। ठीक है, क्योंकि root under of one minus sine square theta cos square theta होता है, तो साइन बाई कॉस tan हो जाएगा, सिंपल सा। चलिए तो यहाँ पुट करते हैं, तो u equal to tan inverse of x गया sine theta divided by root under of one minus sine square theta. ठीक है, आगे बढ़ेंगे तो आपका u equal to tan inverse of sine theta, ये आपका root under of one minus sine square theta क्या होगा, कॉस थीटा हो जाएगा। ठीक है, अंदर वाला कॉस स्क्वायर रूट के बाहर जाएगा तो कॉस हो जाएगा। ठीक है, इतना आपको टेंथ में पता होगा। चलिए तो साइन बाई कॉस क्या, टेन हो जाएगा। U equal to tan inverse of tan theta हो जाएगा। इसको अब tan inverse of tan theta क्या होता है, tan inverse of tan theta क्या होता है, थीटा होता है। तो u equal to क्या आ जाएगा, इस प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल करेंगे तो थीटा हो जाएगा। अब हम लोग पुट का क्या किए, x equal to sine theta, तो यहाँ से थीटा क्या आ जाएगा, इस साइन को इधर ले जाएंगे, मीन्स साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो आपका u equal to कितना सिंप्लीफाई हो गया, साइन इनवर्स आपका x आ गया। ठीक है, अब d u by d x find करना है तो कितना आसान हो जाएगा, बस फार्मूला याद होना चाहिए। D u by d x equal to sine inverse x का differentiation one divided by root under of one minus x square. हो गया काम खत्म। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग इस पे आते हैं वी वाले पे। Cos inverse of two x square minus का वन है, ठीक है। इधर साइन थीटा पुट, पुट किए हैं तो इधर भी आपका साइन से आपका बन जाएगा, ठीक है। लेकिन बन सकता है, लेकिन कभी-कभी आपका चेंज भी हो सकता है, ठीक है। अब समझिए कैसे कैसे हो, इसीलिए दोनों ऐसा मत सोचिए कि इधर आपका साइन से है तो इधर भी साइन का होगा, ठीक है। दोनों को अलग-अलग करना है डिफ्रेंशिएट। यहाँ देखेंगे आप, ये कॉस इनवर्स है, इसके अंदर क्या होना चाहिए, कॉस का टर्म आना चाहिए, तभी तो आपका cos inverse of cos theta theta हो जाता है। साइन भी जब आएगा तो चल सकता है, क्योंकि आपका साइन को कॉस में चेंज करना बहुत आसान बात है, ठीक है। अब आते हैं इसके अंदर क्या आएगा वो आपको दिखाते हैं। कॉस, इस वाले कॉस टू थीटा का हमने फार्मूला ऑलरेडी बता रखा है, तीन चार होता है। एक होता है कॉस स्क्वायर थीटा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा होता है, ठीक है। एक होता है आपका, यदि हम इसको चाहेंगे कि आपका साइन में रहे तो हम क्या करेंगे, कॉस स्क्वायर को one minus sine square theta, means एक फार्मूला यहाँ से आ जाएगा, मेन फार्मूला ये है, ठीक है। यदि साइन में चाहेंगे तो one minus two sine square theta, ठीक है। यदि हम लोग कॉस में चाहेंगे तो इसको जगह क्या लिखेंगे, साइन स्क्वायर थीटा के जगह one minus sine square theta, तो ये आपका two cos square theta minus का वन हो जाएगा। टेन में चाहेंगे तो one minus tan square theta divided by one plus tan square theta. इतना सारा आपका इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब कौन आपके काम का है ये क्वेश्चन देख के पता चलेगा। देखिए ये तो आपका सेट नहीं कर रहा है, वन माइनस टू नहीं है, ये टू एक्स स्क्वायर माइनस मतलब ये वाला आपका फॉर्मूला सेट कर रहा है, ठीक है। तो हम एक्स का क्या पुट करेंगे, कॉस थीटा, ठीक है। तो put x equal to cos theta, देखिए क्या आता है। तो v आ गया cos inverse of x square two x का cos theta two cos square theta minus one. अब ये वाला फार्मूला अप्लाई कर दीजिए, क्या होगा, two cos square theta minus one क्या हो जाएगा, v equal to cos inverse of cos two theta हो जाएगा। मीन्स आपका cos inverse of cos theta क्या होता है, थीटा हो जाता है। तो cos inverse of cos two theta है, थीटा के टू थीटा है, means v equal to two theta हो जाएगा।
अब हम लोगों को यदि हम लोग x के जगह कॉस थीटा पुट किए हैं तो थीटा क्या आ जाएगा, इस कॉस को इधर भेजेंगे मीन्स कॉस इनवर्स एक्स आ जाएगा। मीन्स आपका v equal to two into theta के जगह क्या कॉस इनवर्स एक्स हो जाएगा। सिंप्लीफाई हो गया, डिफ्रेंशिएट करेंगे फटाफट तो d v by d x क्या आ जाएगा, टू इंटू कॉस इनवर्स का differentiation minus one divided by root under of one minus x square, ठीक है। अब क्या करेंगे, दोनों डिफ्रेंशिएट तो हो गया, क्या करेंगे उसके बाद d u by d v find करने के लिए दोनों को डिवाइड कर देंगे। तो d u by d v क्या हो जाएगा, d u by d x लिखेंगे इसको ऐसे, और d v by d x लिखेंगे। D u by d x क्या है, one divided by root under one minus x square. ये आपका d v by d x क्या आ गया, minus two divided by root under of one minus x square, ठीक है। अब क्या होगा, ए नीचे वाला कैंसिल, बचा क्या माइनस वन बाई टू, ठीक है। बस आपको ध्यान रखना है, यदि आप एक्सरसाइज टेन डी आप बना के आए तो आपको दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, क्या कह रहा है, differentiate sine cube x with respect to cos cube x, ठीक है। आपका यू दे दिया है साइन क्यूब एक्स, बहुत अच्छी बात है, वी है आपका कॉस क्यूब एक्स, दोनों को एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कीजिए और जो वैल्यू आएगा दोनों को डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। तो आप कैसे करेंगे, अब इसमें तो कोई आपका पुटपाट करने वाला सिस्टम नहीं है, इन्वर्स नहीं है आपका। हम क्या करेंगे, देखिए इसको साइन क्यूब एक्स को कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, ये आप इसको लिख सकते हैं साइन एक्स का पावर क्यूब, इसको लिख सकते हैं v equal to cos x का पावर क्यूब। तो फर्स्ट फंक्शन आपका क्या हो जाएगा, पावर हो जाएगा, अंदर वाला फंक्शन क्या है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। दो फंक्शन दो चेन चलाएंगे तो d u by d x क्या हो जाएगा, चेन रूल अप्लाई करेंगे, डी ऑफ साइन एक्स का पावर क्यूब, पावर है इसके अंदर क्या है, पावर किसका फंक्शन, साइन एक्स का, और यहाँ वाला टर्म आगे कॉपी होता है डी ऑफ साइन एक्स, ये आपका एक्स के रेस्पेक्ट में हो जाएगा। तो अब आते हैं इस पे डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो d u by d x क्या हो जाएगा, इस टर्म को कुछ मत मानिए, एक्स मान लीजिए, तो एक्स क्यूब का differentiation एन इंटू एक्स का power n minus one means three x square, x का बाई साइन एक्स है, चलिए इंटू साइन एक्स का Differentiation कॉस एक्स हो जाएगा। तो d u by d x तो आपको फाइंड हो गया। अब आते हैं वी पे, देखिए यहाँ पर भी पावर का फंक्शन है फर्स्ट, दूसरा आपका क्या है कॉस एक्स, मीन्स दो फंक्शन दो चेन यहाँ भी चलेगा। तो d v by d x क्या आएगा, डी ऑफ कॉस एक्स का पावर क्यूब, पावर किसका फंक्शन कॉस का, तो cos x, यहाँ का टर्म आगे कॉपी होता है। एक्सरसाइज टेन आप नहीं देखें तो वहाँ आपको एक एक चीज़ आपका चेन रूल के बारे में क्लियर हो जाएगा, नहीं देखें तो वो जाकर देखें पहले। डी ऑफ एक्स, तो आपका d v by d x, ये पावर है, ठीक। पावर का कैसे कर, एक्स क्यू, इसको मान लीजिए एक्स, कॉस एक्स है, इसको मान लीजिए थोड़ा देर के लिए एक्स, एक्स क्यू का differentiation three x square, x का क्या है कॉस एक्स है तो इसका स्क्वायर इंटू कॉस एक्स का Differentiation माइनस का साइन एक्स, दोनों को डिफ्रेंशिएट कर दिए। अब क्या करेंगे, d u by d v find करना है, तो आपका d u by d v क्या हो जाएगा, दोनों को एक्स के रिस्पेक्ट में d u by d x divided by d v by d x क्या हो जाएगा, यू को एक्स के रिस्पेक्ट में क्या होता है, ये आपका डिवाइड पहले फाइंड कर चुके हैं, थ्री साइन एक्स का whole square into cos x divided by ये आपका माइनस थ्री कॉस एक्स का होल स्क्वायर इंटू आपका साइन एक्स। अब देखिए इसको सिंप्लीफाई करना है, थ्री से थ्री पहले कैंसिल कीजिए और d u by d x क्या आ जाएगा, माइनस तो लिखेंगे, यहाँ लिखते हैं, साइन बाई कॉस क्या होगा, टेन, दोनों पे स्क्वायर है तो आपका टेन स्क्वायर एक्स हो गया, बहुत अच्छी बात, इंटू कॉस बाई साइन क्या होता है, कॉट हो जाता है, कॉट होता है, ठीक है। अब देखिए तो d u by d x क्या यहाँ से हो जाएगा, माइनस टेन स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, tan x into tan x लिख सकते हैं, कॉट एक्स को वन बाई टेन एक्स लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, माइनस का टेन एक्स हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा ये लंबा हो गया, आप यहाँ भी फटफट कर सकते थे। देखिए कैसे करते हैं, थोड़ा सा हम ध्यान नहीं दिए ये चीज़, कॉस से एक कॉस काट देते, ठीक है, तो यहाँ पर और एक साइन से एक साइन काट देते तो डायरेक्ट आपका टेन आ जाता साइन बाई कॉस, ठीक है। हम थोड़ा लंबा ले गए, ठीक है, आप वैसे कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, क्वेश्चन नंबर एट है differentiate cos inverse of one minus x square divided by one plus x square with respect to tan inverse of three x minus x cube divided by one minus three x square, ठीक है। फर्स्ट फंक्शन ये हो गया u, दूसरा फंक्शन भी, दोनों को आपका एक दूसरे का respect d u by d v find करना है। चलिए तो u को लेते हैं पहले, ये आया है आपका cos inverse of one minus x square divided by one plus x square. अब देखिए बेसिक चीज़ आपको बता चुके हैं, अब अपना अप्लाई करते रहिए। देखिए ये है कॉस इनवर्स, इसको भी आपका कॉस में चेंज करेंगे तभी तो आपका आसानी से आपका कॉस इनवर्स और कॉस थीटा क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। चलिए तो आपको इसके अंदर कॉस लाना है, तो कॉस का एक फार्मूला होता है, अभी बताएं तीन चार फार्मूला, इससे पिछले के पिछले क्वेश्चन में क्या होता है, one minus tan square theta divided by one plus का टेन स्क्वायर थीटा। अब यदि हम लोग एक्स के जगह टेन थीटा पुट कर देते हैं तो आपका ये अंदर वाला टर्म आ जाएगा कॉस टू थीटा में। तो हम लोग क्या पुट करेंगे, put x equal to tan theta, तो क्या हो जाएगा, u equal to आ जाएगा cos inverse of one minus tan square theta divided by one plus tan square theta हो जाएगा। अब u equal to cos inverse, ये अंदर वाला टर्म जो आपका, ये देखिए ये किसका फॉर्मूला, कॉस टू थीटा का, तो कॉस टू थीटा आ गया। Cos inverse of cos theta क्या होता है, cos inverse of cos theta आपका थीटा होता है। तो यहाँ टू थीटा है तो u equal to क्या आ जाएगा, टू थीटा आ जाएगा। यदि हमने x equal to tan theta put किया है तो थीटा आपका क्या आ जाएगा, टेन इनवर्स का, ये टेन इधर जाएगा तो टेन इनवर्स हो जाएगा। तो आपका u equal to two into theta का जगह टेन इनवर्स एक्स। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए तो d u by d x क्या आ जाएगा, टू इंटू टेन इनवर्स का differentiation one divided by one plus x square हो जाएगा। बात समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, d u by d x. अब उसी तरह v function यहाँ दिया है, tan inverse of three x minus x cube divided by one minus three x square. अब आपको टेन थ्री थीटा का फॉर्मूला पता होना चाहिए। कुछ फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, जैसे आपका sine two theta, cos two theta, tan three theta, sine three theta, cos three theta, और उसके बाद हाफ एंगल का साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा। वो आपका यदि मल्टीपल एंगल फार्मूला पता होगा आप हाफ एंगल उससे फाइंड कर लेंगे। यहाँ पर टेन थ्री थीटा का आपको फार्मूला पता होगा क्या होता है, थ्री टेन थीटा माइनस का tan cube theta divided by one minus three tan square theta. तो ये वाला टर्म देखिए, ये टेन इनवर्स है, इसके अंदर भी टेन होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, ये देखिए एक्स के जगह टेन थीटा पुट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, put x equal to tan theta. तो v equal to क्या हो जाएगा, tan inverse of three x का tan theta, three tan theta minus का tan cube theta one minus three tan square theta. अब इस टर्म को क्या लिख सकते हैं बताइए, टेन थ्री थीटा। तो आपका v equal to tan inverse of tan three theta हो गया। ठीक है, अब Tan inverse of tan theta क्या होता है, थीटा होता है। टेन इनवर्स ऑफ टेन, यहाँ थीटा के जगह क्या है, थ्री थीटा, तो आपका क्या हो जाएगा v equal to three theta हो गया, ठीक है। तो x के जगह टेन थीटा है तो थीटा का वैल्यू यहाँ से आ जाएगा, ये टेन इधर जाएगा मीन्स आपका इनवर्स में चला जाएगा। तो यहाँ पर v equal to three into theta के जगह पे टेन इनवर्स ऑफ x डाल देंगे, तो आपका dv by D x क्या आ गया, थ्री टेन इनवर्स का difference one divided by one plus x square हो जाएगा। तो d u by d x भी फाइंड हो गया, d v by d x भी फाइंड हो गया। तो आपका यहाँ से d u by d v क्या आ जाएगा, u को x के रिस्पेक्ट में कर चुके हैं, v को x के रिस्पेक्ट में ये भी फाइंड कर चुके, दोनों को डिवाइड करना है, बस एक काम बचा है डिवाइड करना। D u by d x क्या आया, two divided by one plus x square, ये क्या आया आपका d v by d x three divided by one plus x square, ये वाला टर्म और ये वाला टर्म, ठीक है। अब क्या करेंगे, नीचे वाला आपका सेम है, कैंसिल करेंगे तो बचा क्या आपका टू बाई थ्री आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है। अब आते हैं नाइन पे। Differentiate tan inverse of root under of one plus x square minus का वन डिवाइडेड बाई आपका एक्स है with respect to sine inverse of two x divided by one plus x square, ठीक है। इसको तो ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं, कौन से क्वेश्चन में देखे हैं आपका पांचवा में, ठीक है। फाइव क्वेश्चन में आप देखें, ये वाला हमको देखना है। तो यू हम ले लेते हैं पहले, यू पहले लेंगे, ठीक है। इसको नीचे तक एक ही बार में कर देते हैं काम कंप्लीट। चलिए यू लेंगे, क्या है, tan inverse of root under of one plus x square minus का one divided by x. V क्या है आपका sine inverse of two x divided by one plus x square, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे, समझेंगे थोड़ा सा बात। यदि x के जगह यहाँ ये tan इनवर्स है, इसके अंदर यदि हमारा tan आ जाएगा तो आप आसानी से कर सकते हैं इसका Differentiation, ठीक है। चलिए अब कैसे यहाँ tan आएगा, यदि साइन बाई कॉस क्या होता है tan, तो x के जगह हम लोग कॉस डालेंगे तो देखिए कुछ फ़ायदा हो रहा है, one plus cos square theta, कुछ वैल्यू नहीं आ रहा है। तो हम लोग कोशिश करेंगे यहाँ पर वन प्लस एक्स स्क्वायर है, तो क्या करेंगे एक्स के जगह हम लोग यहाँ बात कब बनेगा, एक्स के one plus tan square theta sec square होगा तभी आपका रूट हटेगा, या एक्स के जगह कॉट थीटा। तो हम लोग पुट करते हैं एक्स के जगह टेन थीटा पुट करके देखते हैं क्या आता है, ये देखते हैं। तो अंदर वाले पे ध्यान दीजिएगा, तो u equal to क्या आ जाएगा, tan inverse of root under of one plus tan square theta minus का one divided by x equal tan theta, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे, u equal to tan inverse of root under of one plus tan square theta क्या होता है, टेंथ में पढ़े होंगे sec square theta minus one divided by आपका टेन थीटा, ठीक है। हम साइन और कॉस क्यों नहीं पुट किए, क्योंकि वन प्लस एक्स स्क्वायर है, यदि साइन पुट करेंगे तो कोई फायदा ही नहीं होगा, क्योंकि one plus sine square theta आपका कुछ आपका आएगा ही नहीं टर्म, रूट के अंदर में आपका कैंसिल ही नहीं होगा। तो एक्स का हम लोग टेन थीटा पुट किए क्योंकि आपका सेक स्क्वायर आ जाएगा, रूट के अंदर सेक आ जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको थोड़ा सा आपको आगे का भी आपको ध्यान देना होगा। तो u equal to tan inverse root से आपका स्क्वायर कैंसिल, तो ये आपका sec theta minus one divided by tan theta. अंदर वाले को और सिंप्लीफाई करके देखते हैं कुछ आ रहा है कि नहीं। तो u equal to tan inverse sec theta क्या पुट कर सकते हैं, one by cos theta minus one, ये आपका साइन बाई कॉस हो जाएगा। टेन थीटा को साइन बाई कॉस लिख सकते हैं। और सिंप्लीफाई करना है, इस लाइन को पहले पूरा हम लोग नीचे कर देते हैं, ठीक है। अब और सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, u equal to tan inverse of ऊपर वाला आ जाएगा आपका ये कॉस थीटा आपका आ जाएगा एलसीएम, तो वन माइनस कॉस थीटा हो जाएगा, नीचे आपका आ जाएगा sine theta divided by cos theta. अब आपको कुछ कुछ दिखने लगा होगा, देखिए ये, ये क्या हो जाएगा कैंसिल। अब आपका ये थोड़ा लंबा है, हमेशा आपको ऐसा नहीं मिलेगा कि एक ही बार वैल्यू डाले आपका बिना सिंप्लीफाई के डायरेक्ट आपका फार्मूला में सेट, कभी कभी आपको इतना मेहनत करना पड़ेगा। तो u equal to tan inverse आपका क्या आ गया, इसको थोड़ा सा सही से लिखो, वन माइनस कॉस क्या होता है टू साइन स्क्वायर, एंगल का आधा theta by two, sine theta क्या होता है टू साइन एंगल का आधा इंटू कॉस एंगल का आधा। अब क्या हो गया यहाँ, एक साइन से आपका एक साइन कैंसिल, इस टू से टू कैंसिल, तो साइन बाई कॉस इतना मेहनत करने के बाद आपका ये टेन के फॉर्म में आ गया। साइन बाई कॉस क्या हो जाएगा टेन, एंगल क्या है थीटा बाई टू, तो थीटा बाई टू। चलते हैं, अब आपका काम कंप्लीट है। ये टेन इनवर्स है, ये टेन है, टेन इनवर्स ऑफ टेन क्या होगा, जो थीटा हो जाता है, थीटा के जगह क्या है थीटा बाई टू है, तो u equal to क्या आ गया थीटा बाई टू आ गया, ठीक है। क्योंकि ये भी लिख लीजिए आप, tan inverse of tan theta क्या होता है थीटा होता है, ठीक है।
चलिए तो अब हम लोग यहाँ चलते हैं, u equal to क्या हो जाएगा, वन बाई टू, इसको और नीचे कर देते हैं। अब थीटा का वैल्यू कहाँ पुट किया, देखिए कितना कैलकुलेशन करना पड़ा। X equal to tan theta, तो थीटा क्या आ जाएगा यहाँ से, इस टेन को इधर ले जाएंगे मीन्स टेन इनवर्स एक्स हो जाएगा। तो आपका वन बाई टू बाहर, थीटा का आपका हो जाएगा टेन इनवर्स ऑफ एक्स हो जाएगा। अब d u by d x find करेंगे तो वन बाई टू बाहर, टेन इनवर्स एक्स का differentiation one divided by one plus x square हो जाएगा। ठीक है, इसको ध्यान से आप देख लें। अब हम लोग v की तरफ चलते हैं, बहुत देर से वो आपका इंतजार कर रहा है यहाँ। अब साइन इनवर्स यहाँ इसके अंदर भी क्या होगा, साइन होना चाहिए। इस तरह का आप ऑलरेडी आप क्वेश्चन नंबर फाइव में देख सकते हैं। ठीक है, तो हम लोग साइन टू थीटा का एक फार्मूला पढ़े थे, two tan theta divided by one plus tan square theta. देखिए ये इसी टर्म में है, एक्स का जगह सिर्फ आपको क्या पुट करना है, put x equal to tan theta put करना है। तो आपका v क्या आ जाएगा, sine inverse of two x का tan theta divided by one plus tan square theta हो जाएगा। तो आपका v equal to sine inverse of, या अंदर वाला क्या आ जाएगा देख लीजिए, ये फार्मूला पे सेट हो गया, मीन्स साइन टू थीटा आ जाएगा। अब sine inverse of sine theta क्या होता है, थीटा होता है, लेकिन यहाँ sine inverse of sine two theta है, तो आपका v equal to two theta हो जाएगा। अब चलते हैं ऊपर। अब थीटा का यदि हम लोग x equal to tan theta put किए हैं तो यहाँ से आपका थीटा क्या आ जाएगा, इस टेन को इधर ले जाएंगे मीन्स टेन इनवर्स एक्स आ जाएगा। तो यहाँ पुट करेंगे तो v equal to two into tan inverse x आ गया। अब d v by d x find कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, two into tan inverse x का differentiation one divided by one plus का एक्स स्क्वायर, दोनों आपका डिफ्रेंशिएट हो चुका है। तो अब आप चलेंगे d u by d v find करने। क्या होता है, d u by d x divided by d v by d x. D u by d x बताइए क्या है, यहाँ पे ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं, क्या है वन बाई टू इंटू आपका one plus x square. D v by d x चलते हैं ऊपर, two divided by two divided by one plus x square. क्या करेंगे, इस नीचे वाले को इस नीचे वाले से कैंसिल। अब आपका वन बाई टू ऊपर बचा, नीचे आपका टू बचा, मीन्स आपका वन बाई फोर आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, Differentiate tan inverse of root under one minus x square divided by आपका एक्स है विथ रिस्पेक्ट टू दूसरा function cos inverse of two x into root under of one minus x square. ठीक है, बहुत अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं, दोनों फंक्शन को लिखते हैं। आज इसको पूरा लाइन खींचेंगे, ठीक है, और भी लाइन, ठीक है, एक बार ड्रॉ कर देते हैं। चलिए यहाँ पर फर्स्ट फंक्शन लिख लेते हैं। U है आपका tan inverse of root under one minus x square बटा में आपका x है। V है आपका cos inverse of two x root under of one minus x square. बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं। अब इसको सॉल्व करते हैं, पहले इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं यू वाले को। ये tan इनवर्स है तो इसके अंदर पूरा टर्म क्या होना चाहिए, tan का होना चाहिए। कैसे tan आएगा ये देखिए, साइन बाई कॉस आ सकता है। तो यदि हम लोग x के जगह यदि कॉस थीटा पुट कर दें, x के जगह कॉस थीटा पुट कर दें तो ऊपर आपका root under one minus x square क्या आ जाएगा, साइन आ जाएगा। चलते हैं, तो बहुत ही जल्दी हो गया। U equal to tan inverse of, कोई कोई आपको सिंपल दिखेगा, ठीक है, root under of one minus cos square theta, x के जगह कॉस डाल दिए, ये आपका x के जगह कॉस है, ठीक है। तो आपका u equal to tan inverse of क्या आ गया, root under of one minus cos square theta क्या हो जाएगा, one minus cos square sine square, root से बाहर जाएगा तो साइन हो जाएगा, नीचे क्या है कॉस है, ठीक है। तो u equal to tan inverse of ये आपका साइन बाई कॉस टेन हो जाएगा, ठीक है। तो आपने पढ़ा है tan inverse of tan theta क्या होता है, थीटा होता है। यहाँ पर देखिए tan inverse of tan theta का होगा, थीटा है, means u equal to theta का आ गया, ठीक है। अब ऊपर चलते हैं, थीटा का वैल्यू लेते हैं, x equal to cos theta है तो थीटा क्या आ जाएगा, यहाँ से इस कॉस को इधर भेजेंगे, मीन्स आपका कॉस इनवर्स एक्स आ जाएगा, मीन्स यहाँ u equal to cos inverse x आ गया। बात समझ में आ गया। तो d u by d x क्या आ जाएगा, कॉस का इनवर्स का सी से शुरू है मीन्स माइनस लगेगा, root under of one minus x square, d u by d x आपका फाइंड हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट चलते हैं v को डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे v आपका cos inverse of two x root under of one minus x square है, ये आपका कॉस इनवर्स है तो आपका ये अंदर वाला भी यदि कॉस रहेगा तब भी बात बन जाएगा, यदि साइन होगा तब भी बात बन जाएगा, क्योंकि साइन को आप कॉस में डायरेक्ट चेंज कर सकते हैं। कैसे, कॉस नाइन्टी माइनस थीटा। चलिए तो हम लोग यहाँ पर क्या पुट करेंगे देखिएगा, ये देखिए कॉस के टर्म में नहीं आ पाएगा, क्योंकि कॉस का फॉर्मूला देख लीजिए। कॉस टू थीटा क्या होता है, एक होता है cos square theta minus sine square theta, दूसरा होता है one minus two sine square theta, तीसरा होता है two cos square theta minus one, चौथा होता है one minus tan square theta divided by one plus tan square theta. चारों में से कोई सेट इस पे नहीं कर रहा, देखिए कोई नहीं है, ठीक है। अब हम लोग साइन पे आते हैं, कॉस में नहीं हो पाएगा तो साइन में चलते हैं। तो साइन टू थीटा क्या होता है, two sine theta cos theta होता है। देखिए यदि हम लोग एक्स के जगह कॉस थीटा पुट कर देंगे तो ये वाला ऑलरेडी साइन में हो जाएगा, तो हम लोग क्या करेंगे, put x equal to cos theta, ठीक है। तो क्या आ जाएगा यहाँ, v equal to cos inverse of two cos theta into root under of one minus cos square theta आ गया, ठीक है। तो आपका ये टर्म आ गया v equal to cos inverse of two cos theta into ये आपका साइन थीटा हो जाएगा, one minus cos square sine square root से बाहर जाएगा तो साइन हो जाएगा। अब ये टर्म देखिए sine two theta equal to sine theta cos theta हो रहा है, मीन्स आपका v equal to cos inverse of ये आपका साइन टू थीटा आ जाएगा, ठीक है। अब इस साइन को देखिएगा कॉस में चेंज कैसे करेंगे, v equal to cos inverse of sine को चेंज करेंगे कॉस 90 माइनस टू थीटा हो जाएगा, ठीक है। अब cos inverse of cos theta क्या होता है, थीटा होता है, ठीक है। तो आपका यहाँ से थीटा की जगह क्या है, 90 minus two two theta, means आपका v equal to 90 degree minus two theta आ जाएगा। तो v equal to 90 degree minus का टू इंटू थीटा का वैल्यू क्या है, यहाँ से निकलेगा, यदि x equal to cos theta है तो थीटा आपका ये इधर जाएगा, मीन्स कॉस इनवर्स एक्स आ जाएगा। तो पुट करेंगे, ये आपका टू कॉस इनवर्स एक्स आ गया। अब d v by d x find कर लेते हैं, ये कांस्टेंट है जीरो आ जाएगा, minus two cos inverse x का minus one divided by root under of one minus x square, means आपका d v by d x जो आ गया plus two minus minus plus two divided by root under of one minus x square. आगे बढ़ते हैं, लास्ट में आपको क्या d u by d x भी हो गया, d v by d x. अब आपको दोनों फंक्शन को d u by d v करेंगे तो d u by d x क्या होता है, d v by d x, d u by d v यही होता है ये फॉर्मूला। तो d u by d x क्या हो जाएगा, यहाँ पे minus one divided by root under one minus x square, d v by d x अभी फाइंड किए two divided by root under of one minus x square, तो यहाँ से कैंसिल करेंगे तो आपका माइनस वन बाई टू आ जाएगा, ठीक है।